कुल्बूशन का कौन सी वे तमाम बड़ी खबर जाज पूरे दिन सुर्खियों में रहीगी दिए मतवदीश में पंचाय चुनाओं की तारीकों का एलान हो चुका है लेकिन तारीकों के एलान के बाद जिस पकार से कौंगरिस के जो पंचाय संगठान है उनों ने हाई कोल में याची का दायर की थी और उसके बाद हाई कोल्ड से जिसकर का जवाब मिला है कि अब तारीकों का एलान हो चुका है एलेक्षन की तैयारिंग हो चुकी है और ऐसी इस題 में election होंगे हम किसी प्रकार की भी रोग जो है नहीं लगा पाएंगे अब सुप्रीम कोर्ट का दर्वाजा जो है यहां पे खटखटाया है कॉंग्रेस नेता ने और कल याची का दायर की थी जिसे सुविकार कर दिया गया है और आज जो है इस पूरे मामले पर सुनवाई होगी तो राज देखने वाली बात होगी कि सुप्रीम कोर्ट पंचाज चुनाओं को लेकर क्या कुछ फैसला सुनाती है पंचाज चुनाओं को लेकर अगर बात की जाए तो कॉंग्रेस का आरोपे की 2014 के परिसीमन आरेक्शन के तहट जो है चुनाओं कराए जा रहा है क्योंकि चमदतीश में कॉंग्रेस की सरकार बनी थी 2018 में तो कॉंग्रेस की सरकार ने जो है परिसीमन करवाया था उसी के तहट जो है चुनाओं कराए जा लेकिन तक्रीबन यहां पे साथ साल पहले का जो परिसीमन हुआ ता उसी के तहरत जो है चुनाओ कराय जा रहे हैं जिसको लेकर अपत्ती डर्जिकी गई है और इसी को लेकर आगधा फैसला आना है तो आज दिमबर सब की निगाए सुप्रीम कोर्ट के फैसरे पर टिकी रहेंगी कि क्या कुछ फैसरा जो है सुप्रीम कोर्ट सुनाता है इसके साथ ही अगर बात की जा है ओमिक्रॉन की तो तीसरी लहर जो है देश में दस्तक दे चुकी है ओमिक्रॉन के लगतार मामले बढ़ते हैं नजर आ रहे हैं अभी फिलाला देश की बा रहे हैं और इसी को लेके जो है तमाम तैयारी को लेकर चर्चक की जा रही है मदबदेश के अगर बात की जाए तो जो भी अब विदेश दोरे से मुपाल या मदबदेश महुचेगा उनके खिलाफ अगर वो अपनी रिपोर्ट छुपाते हैं या अपनी यात्रा की जानका आएगा या वो किस सहर से किस सहर गूमने का है या यात्रा करें उन्होंने अगर वो इसकी जानकारी प्रशाचान को नहीं देगा तो उनके खिलाफ जो है सक्त कावर्ण को मिलाकर यहां पर कर या सी ख़बरे हैं जो आज पूरे दिन सूर्क्यों में रहने वादेश में